प्रवाइब देख लिया था कि distributed system में deadlock जो होता है उसके दो control होता है यह दो तरह से हम उसको control कर सकते हैं क्या एक होता है centralized एक होता है distributed centralized में दो algorithm थी completely centralized एक थी हो रामा मूर्थी भाई इस lecture में हम पढ़ेंगे हो रामा मूर्थी algorithm तो भाई हो रामा मूर्थी algorithms जो है वो दो algorithm है पहली algorithm है भाई two phase algorithm भाई देखते हैं क्या होता है इसमें भाई two phase algorithm में क्या होता है हर एक site जो है एक status table maintain करती है हर every site मैं लिग दे रहा हूँ आपर every site maintains status table भाई इस status table में क्या होता है इस status table में उस site पर जितनी भी process हो रही है उनकी उनका status होता है basically ठीक है ना status table क्या है यह है status of all process at that site भहुत ही बड़ी ठीक है भाई यह अभी तक हमने पड़ा two phase algorithm में हर एक site जो है maintain करती है status table और status table में क्या होता है status of all processes at that site ठीक है यह भाई पहला step दूसरा step क्या है दूसरा step है भाई या देख यह centralized algorithm है यानि कि इसमें सिर्फ एक ऐसी ऐसा computer होगा एक ऐसा computer होगा एक ऐसी site होगी जो कि सारी network का wait for graph बनाएगी और फिर देखेगी कि भाई या redlock है नहीं तो मैं बोलूँगा एक designated site है एक designated site status table को लेगी और wait for graph बनाएगी designated site requests this status table and generate wait for graph भाई थार्ड step क्या है थार्ड स्टेप अभी है वो cycle check करेगी अगर cycle है तो भाई या designated site दुबारे चेक करेगी by requesting status table again और फिर से WFG बनेगी ठीक है न कैसे वो देखते हैं तो भाई या अगर no cycle no cycle इसका मतलब क्या है इसका मतलब है no deadlock no deadlock कोई deadlock नहीं है लेकिन अगर cycle आती है तो भाई या designated site जो है न वो दुबारे से request करेगी भाई यह दुबारे से status table दो आप जो नया status table आया है और पुराना status table भी है उन दोनों में से जो common है उन दोनों में से तो अब वेस्ट डेडलाग नहीं है ठीक है तो भी यास ध्यास दूना टू-फेस अल्गॉरिदम में हर एक साइड जो है मेंटेन करती है स्टेटस टेबल ठीक है डैसिकनेटिट साइड जो है वो ले लेगी स्टेटस टेबल फिर डबल्य फजी बनाएगी अगर साइकल नहीं साइड इस कि बार थैकल इस बार आ लोग है अकर नहीं है तो अ के नहीं है आजयी नहीं सही बाता है न तो इसका मतला है टू-फेस ऐल्गॉरिदम दो बार जो है तैबल, दो status table, एक होता है resource status table भहिया, और एक होता है process status table ठीक है, भहिया दूसरे step में क्या होता है, designated site जो है, designated site जो है मेरी, वो हर sight से, हर site से दोनों ही table को request करेगी, दोनों ही टेबल को इसको माल लेते हैं टेबल R इसको माल लेते हैं टेबल P तो हर साइट से designated site request करती है request टेबल R and टेबल P from each side from each side and draw और draw करती है क्या भाई WFG करती है wait for graph draw करती है wait for graph कैसे draw करेगी या जो common processes होंगे इन में TR में और TP में जो common processes होंगे उनका ही WFG बनेगा ठीक है ना अच्छा अगर इस वाले WFG में cycle है इसका मतलब क्या बहुत डेड़ लॉक है डेड़ लॉक है अधर वाइस अधर वाइस डेड़ लॉक नहीं है अधर वाइस डेड़ लॉक नहीं है यह भई वन फेज अलगोरिद्म तो भई इस लेक्चर में हमने दो अलगोरिद्म देखी टू फेज अन फेज टू फेज में क्या होता है भी यह हर एक साइड जो है status table maintain करती है designated side request करती है status table का और WFG बनाती है अगर इस बार साइकल नहीं आती है कोई भी तो यह इसका मतलब बाहर में जाओ डेड़ लॉक नहीं है लेकिन अगर साइकल आती है तो फिर से चेक करता है वो WFG कैसे नए status table और पुराने status table में जो common process होती है उनका WFG बनाके अगर इस बार साइकल आ जाती है तो इसका मतलब deadlock है नहीं तो नहीं है फिर आता है one phase algorithm one phase algorithm में हर एक site के वास दो टेबल होती है resource table प्रोसेटेबल designated site जो है तो यह है वो WFG बनाती है उन प्रोसेश का जो दोनो table में common होती है अगर इस बार साइकल आ जाती है तो deadlock है नहीं तो नहीं है one phase यानि के भी है एक बार इस डबले अफजी बने का two phase में क्या कर रहे थे दो बार डबले अफजी बन रहा था तो यह हो रामा मोरती algorithm भाई ठीक है इतना ही है इस lecture में